Hi friends, welcome to my channel. बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का। तो फ्रेंड्स, आज हम एक नई मेडिसिन का रिव्यू देखेंगे। इसके बारे में मैं आपको बताऊंगी इसके uses, डोसेस, आप इसे कैसे यूज कर सकते हैं, इसे लेते वक्त आपको किन किन बातों का ध्यान रखना है। सो फ्रेंड्स, इसकी कंपनी से लेके इसकी प्राइसिंग तक इसका पूरा रिव्यू देखेंगे। सो फ्रेंड्स, आज हम बात कर रहे हैं kuff q इस कैप्सूल्स की। ये जो कैप्सूल्स है ये बहुत ज़्यादा इफेक्टिव है और अगर आप खांसी के लिए कोई भी ड्राई खांसी के लिए कोई भी सिरप नहीं लेना चाहते हैं तो आप इस तरह की कैप्सूल्स को यूज़ कर सकते हैं। बहुत ज़्यादा यूज़फुल है। अगर पतली दवाई से आपको किसी भी तरह की प्रॉब्लम हो रही है तो ये कैप्सूल जो है बिल्कुल सॉफ्ट और जिलेटिन कैप्सूल्स है, इससे आपको निकलने में भी बिल्कुल परेशानी नहीं होने वाली है। सो फ्रेंड्स, इस कैप्सूल्स का जो इस्तेमाल है वो ड्राई कफ और ड्राई खांसी जो होती है गले में, इसके लिए होता है। सूखी वाली खांसी, ऐसी खांसी जिसमें बहुत से प्रकार होते हैं खांसी में। अब बलगम वाली भी होती है, किसको खान खांसने के साथ बलगम भी आ जाते हैं, तो ऐसी वाली खांसी की बात नहीं कर रहे हैं हम, यहाँ पर सूखी वाली खांसी की बात कर रहे हैं जिसमें बिल्कुल भी बलगम नहीं होते हैं और गले में खराश रहती है, बार बार खांसने से हमारी जो चेस्ट होती है उसमें भी जलन हो जाती है और साथ ही में गले में चुभन महसूस होती है, खराश महसूस होती है, खुजली सी महसूस होती है। तो ऐसे खांसी के लिए इस कैप्सूल्स का जो है वो इस्तेमाल डॉक्टर्स आपके लिए करते रहते हैं। सो फ्रेंड्स, आपको फ्लू के वजह से, allergy की वजह से इस तरह की खांसी होती है। अगर आपको थोड़ा सा सर्दी सा महसूस हो रहा है तो भी आपको इस तरह की खांसी हो सकती है। सो फ्रेंड्स, allergy, अगर आपको किसी चीज़ की allergy हो, अगर धूल की allergy हो, आप कहीं बाहर जा रहे हैं तब भी ऐसी खांसी होने के बहुत ज़्यादा चांसेस बने रहते हैं। तो फ्रेंड्स, ऐसी वाली खांसी के लिए ये कैप्सूल जो है वो आपको बहुत ज़्यादा आराम देने वाली कैप्सूल्स है। आपकी allergy के लक्षण को भी बहुत ज़्यादा कम करती है। जैसे आपको बार बार छींक आती है, आपकी नाक बह रही है, आंखों से आपके पानी आ रहा है, इन भी प्रॉब्लम को ये पूरी तरह से कवर करने का काम करती है। इसे आप घर में यूज़ कर सकते हैं। इसके साइड इफ़ेक्ट बहुत नॉमिनल होते हैं, तो आपको घर में अगर ऐसे साइड इफ़ेक्ट दिखाई भी देते हैं तो भी वो वक्त के साथ ठीक हो जाते हैं। इसमें डॉक्टर के पास जाने की नॉर्मली कोई ज़रूरत नहीं पड़ती है। तो फ्रेंड्स, अगर बाय चांस 99% लोगों में तो ऐसा नहीं होता, लेकिन अगर कभी आपको कोई तकलीफ हो जाए तो फिर आपको डॉक्टर को दिखाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। फ्रेंड्स, इसमें साइड इफेक्ट के रूप में आपको मिचली आ सकती है, अपच हो सकता है, पेट दर्द रह सकता है, चक्कर आ सकते हैं, सर दर्द भी हो सकता है और नींद आ सकती है। इसके अलावा इसके कोई भी साइड इफेक्ट नहीं है। एक अवधि के हिसाब से चलने वाली दवाई है, तो बहुत ज़्यादा यूज़ भी आपको हार्मफुल हो सकता है। इसको बहुत ज़्यादा यूज़ नहीं करना है। अगर आपकी खांसी ठीक हो जाती है तो आपको इसको तुरंत बंद कर देना है। सो फ्रेंड्स, अल्कोहलिक लोगों के साथ असुरक्षित है तो उन्होंने थोड़ा सा ध्यान देने की ज़रूरत है, क्योंकि जो है इससे थोड़ी सी आपको नींद हल्की सी आ सकती है, चक्कर भी आ सकते हैं, तो थोड़ा सा आप ध्यान रखिएगा। अगर आप कहीं पर ड्राइविंग कर रहे हैं तो आपको ड्राइविंग के दौरान भी इसे लेना थोड़ा सा प्रॉब्लमेटिक हो सकता है, क्योंकि इससे नींद आ सकती है आपको। तो आपकी सूखी खांसी के लिए एक टिप है जो मैं आपको अपनी तरफ से बताना चाहती हूँ। ये कोई इसमें लिखा हुआ, हुआ नहीं है टैबलेट में कि इस तरह का कोई भी इलाज आपको करना है। सो फ्रेंड्स, अदरक का जो भी पाउडर होता है हमारे घर में सबके होता है, नॉर्मली बाहर भी मिल जाता है। तो अदरक के पाउडर में आपको थोड़ा सा हनी मिलाकर उसकी छोटी छोटी आप गोली बना लेंगे और उसको दिन में कब तक भी आप खाइए, कितनी भी कितनी भी खाइए, किसी भी टाइम खाइए, कोई भी प्रॉब्लम नहीं होने वाली है। उससे भी आपकी खांसी में आपको बहुत ज़्यादा आराम मिल जाएगा। सो फ्रेंड्स, यहाँ पर हम बात करते हैं इसकी कंपनी की, तो इंस्टा कंपनी की आ रही है। इसमें आपको और भी कंपनी की कैप्सूल्स मिल जाएंगी और कंपनी की अवेलेबल है मार्केट में, तो आप वो भी ले सकते हैं। टेन सॉफ्ट जेल्स कैप्सूल्स आपको मिल रही है, टेन कैप्सूल्स है और टेन कैप्सूल्स की जो कीमत है वो है फिफ्टी थ्री रुपीज़। तो यहाँ पर देखिए अभी भी एक्सपायरी में चल रही है, तो ये इतनी की ही आपको मिलेगी। आप कभी लेट लेने जाओगे ताकि थोड़ा सा आपको प्राइसिंग में उतार चढ़ाव नजर आ सकता है। किसी और कंपनी की भी लेने जाओ तो भी हो सकता है प्राइसिंग में जो है वो थोड़ा सा उतार चढ़ाव नजर आ सकता है। सो फ्रेंड्स, वीडियो कैसी लगी आप ज़रूर बताइएगा। अगर वीडियो यूजफुल लग रही है, आपको अच्छी लग रही है, तो प्लीज़ प्लीज़ चैनल को सपोर्ट करिएगा। और चैनल नया है, आपके प्यार की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। सो फ्रेंड्स, वीडियो को पूरा देख, देखने के लिए thank you so much. Thank you friends.